Rajsamand में चार साल से वांछित इनामी गैंगस्टर को जोधपुर में AGTF ने पकड़ा। एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स ने बड़ी कार्रवाई करते हुए जोधपुर में पच्चीस हजार रुपए के इनामी बदमाश अनिल बिश्नोई पुत्र भंवरलाल बिश्नोई निवासी बिश्नोइयों की ढाणी जालेली फौजदार डांगियावास जिला जोधपुर को पकड़ लिया है। आरोपी Rajsamand जिले के चारभुजा थाना क्षेत्र में चार साल से वांछित हैं, जो कि इनामी गैंगस्टर हैं, उसे अब पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अतिरिक्त महानिदेशक police crime and AGTF Dinesh MN ने बताया कि बदमाश अनिल बिश्नोई लॉरेंस बिश्नोई द्वारा संचालित सोपू गैंग का सक्रिय गुर्गा है। इसने अपने दाहिने बाजू पर सोपू गैंग का टैटू भी गुदा रखा है। इस गैंग के विरुद्ध आर्म्स एक्ट, एनडीपीएस एक्ट, हत्या, हत्या का प्रयास और रंगदारी के राज्य के विभिन्न पुलिस थानों में कई प्रकरण दर्ज हैं। एडीजी दिनेश एमएन ने बताया कि बदमाश अनिल बिश्नोई Rajsamand जिले के चारभुजा थाना क्षेत्र में एनडीपीएस एक्ट के मामले में चार साल से फरार चल रहा है। इसकी गिरफ्तारी के लिए RajsamandPolice अधीक्षक द्वारा पच्चीस हजार रुपये का इनाम भी घोषित कर रखा है। आज सूचना संकलन के दौरान टीम के हेड कांस्टेबल राकेश जाखड़ को इसके वर्तमान में जोधपुर में होने की सूचना मिली थी। इस सूचना पर आईजी प्रफुल्ल कुमार के पर्यवेक्षण एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक आसाराम चौधरी के सुपरविजन तथा इंस्पेक्टर सुभाष सिंह तंवर के नेतृत्व में head constable Mahesh Kumar, Ravindra Singh, Rakesh Jakhar, constable Naresh Kumar को जोधपुर भेजा गया। टीम द्वारा तीन चार दिन बदमाश की रेकी करने के बाद शनिवार देर रात को माता का थान इलाके में किसी का इंतजार कर रहे आरोपी को दबिश देकर टीम ने दबोच लिया। एडीजी दिनेश एमएन ने बताया कि संपूर्ण कार्रवाई में AGTF के हेड कांस्टेबल राकेश जाखड़ व नरेश कुमार की विशेष भूमिका रही। हेड कांस्टेबल महेश कुमार, रविंद्र सिंह, शंकर दयाल शर्मा व कांस्टेबल सोहन देव का तकनीकी सहयोग भी रहा। आरोपी को पकड़ने में थाना माता का थान जोधपुर पूर्व के हेड कांस्टेबल भागीरथ भी शामिल रहे। पुलिस की इस कार्रवाई के बाद अन्य गुर्गों में भी हड़कंप मच गया है। दिनेश अहमद ने बताया कि यह आरोपी मुख्य रूप से लॉरेंस बिश्नोई की गैंग का ही सदस्य है, जो कि लॉरेंस बिश्नोई गैंग द्वारा ही सोपू गैंग चलाई जाती है और उसी का ये उसी गैंगस्टर का यह एक इनामी आरोपी है, जो कि Rajsamand जिले के चारभुजा थाने का वांछित है, जहां पर पच्चीस हजार रुपये का इनाम घोषित कर रखा है। पुलिस द्वारा इसकी गिरफ्तारी के बाद उससे गहन पूछताछ की जा रही है। अन्य सभी मामलों में फिर उसे रिमांड पर लेकर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।